हाई गाइस वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल तो देखिए है मैंने जो नाइट पैंट का ओडर किया था वह आज आ गया है तो अभी इसका अन्बॉक्सिंग करेंगे हम तो गाइस 129 रुपीज को यह मुझे मिला है यहां पर 159 करके यहां पर दिखाया हुआ है लेक रिद न चाहिए या नहीं आपको बताऊंगा वाजर में 3500 और 500 तक मिल जाता है नाइट पैंट का रिटे इतना बढ़ गया है तो चलिए भी बिना आपका टाइम वेस्ट करेंगे मैं अन्बॉक्सिंग कर देता है तो गाइस यहां से इसे तो गाइस यहां पर इसके क्वालिटि देखें मैंने एक्सल में जागा था तो एक्सल आ गया है इसका ब्रैंड है यापर देखें brand का logo देखके मगाया था मैंने और इसके unboxing के review shop close में देखा था मैंने मुझे अच्छा लगा इसकी quality इसलिए मैंने मंगाया है तो अभी इसे open करके देखें कि हम कैसा आया है हाँ पर तो मैंने अन्बॉक्सिंग वीडियो में तो अच्छा ही देखा था लेकिन यहाँ पर देखेंगे कैसा है और साइज अच्छा मिलता है या नहीं साइज के बारे में भी और हमें साइज अच्छा मिलता है या नहीं साइज की बारे में भी थोड़ा दिक्कत लग रही थी मुझे तो देखेंगे हम साइज का तो अभी इसे अन्बोक्सिंग कर लेते हैं हम तो गाइस देखें एक्सल में मंगाया था मैंने मतलब लॉंग में भोती शॉर्ट हो जाएगी इसलिए मैंने एक्सल में मंगाया था तो गाइस देखें एक्सल में कुछ ऐसी आगई है बड़िया क्वाल्टी है एक दम बड़िया क्वाल्टी गाइस देखें इसका देखे इसका स्टीकर थोड़ा स्टीकर का तो मुझे थोड़ा डैमेट लग रहे है स्टीकर लेके क्या करेंगे आप लेकिन पैंट की क्वाल्टी आप देख लीजे फुल अच्छी क्वाल्टी आई है स्टीकर तो थोड़ा ऐसे निकला हुआ है स्टीकर अच्छा आएगा ल और लाइक का बटन ढूकिए और बेल आइकोन प्रेस करना मत भूल ये ऐसी ओफर्स की वीडियो आपको आतेर रहते हैं और देखिए एक्सल में मागया है मेरा साइस भी ठीक से आ गया है आपको दिखाऊंगा नहीं लेकिन आप समझ लिजे की पैंड के क्वाल्टी कैसे है और हैं पर दिखिए हैं पर चैन दिया हुआ है चैन भी दिखिए चैन की क्वाल्टी भी बहुत अच्छी आई है तो लगया है कोई बात नहीं है चिपका रहता है आइसाइए मतलब दीके स्टीकर है और डिनल प्रिंट नहीं है लेकिन कोई बात नहीं अच्छा है कॉल्टी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो आपको पसंद आज तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कि